जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अनुराग, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Anurag Reviews and Tech में। दोस्तों बड़ी खुशी हो रही है कि तुम्हारा भाई जो है आज ये अपनी बहुत ही चहेती असली बुलेट bullet 350 standard 350 मैं ले आया हूँ। फाइनली मुझे मिल गई है। मैंने आपके लिए डाली थी कि जब मैंने इसको बाइक को शोरूम से लिया था तो मैंने उसकी वीडियो डाली थी। आशा करता हूँ आपको बढ़िया लगी होगी भाई सबको। तो अब जो है मैं इस बाइक का review कर रहा हूँ। करीबन साढ़े तीन सौ किलोमीटर करीब मैंने इसे चला लिया है और इसमें मैंने सब चीज़ें इस बाइक के बारे में देखी है क्या है। तो बात करता हूँ, सारे चेंजेस मैं बताऊँगा। सबसे पहले लुक आप देख रहे हैं, सारा लुक्स बिल्कुल सेम टू सेम है, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। अगर आप दूर से देखोगे B S four, B S six सब डिट्टो एक जैसी लग रही हैं, लेकिन वास्तव में कई सारे चेंजेस किए गए हैं और मैं एक एक करके आपको इन सब चेंजेस के बारे में बताऊंगा। देखोगे अगर आप इसे आगे से पीछे पीछे से हर जगह से ऐसी ही है जैसे कि शुरू से ये बाइक आती है बी एस थ्री में, बी एस फोर में, अब BS6 में भी ऐसी लगती है। चेंजेस की बात करता हूँ, सबसे बड़ा चेंजेस है फ्यूल इंजेक्शन का आ जाना। अब सबको पता ही होगा भाई तुम्हें कि अब इसमें फ्यूल इंजेक्शन आ गया, कार्बोरेटर हटा दिया गया है। दूसरा चेंज है इसमें कैटलिटिक कन्वर्टर है। पहले exhaust में देखा होगा तुमने कि बैंड पाइप में कैटलिटिक कन्वर्टर नहीं आता था। तीसरा ऑक्सीजन सेंसर, ये है प्रदूषण को कम करने के लिए ये लगाया गया है सही मायने में। इसके बाद अगला चेंज जो है, चौथा चेंज जो है वो है इसका exhaust. यहाँ पर दो पत्ती कर दी गई है, अब आप देख सकते हैं, और क्वालिटी बहुत बढ़िया कर दी। शील्ड भी इसकी आगे तक की कर दी है, लंबी कर दी है पहले, ये अच्छा करा भाई, पैर जल जाता था पहले, बहुत दिक्कत होती थी। अब पाँचवें चेंज की तरफ बढ़ता हूँ मैं, तो यहाँ पर आप माल फंक्शन की लाइट देख सकते हैं। अभी रुक जाओ ज़रा, इसे ऑन कर दूँ मैं, किल स्विच को, <clears throat> इंजन किल स्विच को ऑफ कर दूँ। ये देखो, तो अगर आपके फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम में कोई कमी आएगी तो तुम्हें बता देगा ये। उसके बाद अगला जो चेंज है ये है इसकी अब बैटरी नाइन एम्पियर से ट्वेल्व एम्पियर, बारह एम्पियर की कर दी है, नौ एम्पियर से बढ़ा के बड़ी कर दी बैटरी। अगला जो चेंज है वो ये है कि इसका जो साइड स्टैंड है, अगर आप गियर में गाड़ी को डालते हैं और साइड स्टैंड आपका खुला हुआ है तो आपकी गाड़ी बंद हो जाएगी झट से। साथ ही साथ जो इसकी क्वालिटी है इसको बढ़िया कर दिया है, मजबूत कर दिया और ज़्यादा। पहले मुड़ जाता था स्टैंड, साइड स्टैंड बुलेट का, लेकिन अब ये चीज़ नहीं है, अब ये मजबूत कर दिया पहले से ज़्यादा। इसके अलावा दोस्तों, और मैं अगर एक और चेंज की बात करूँ तो इसमें आप बॉक्स के अंदर देखेंगे कि यहाँ पर सारे के सारे इसमें अब इन्होंने कोई भी अगर कमी आती है लाइट वगैरह में, सारे फ्यूल सॉरी फ्यूज़ इसमें दे दिए हैं और यहीं से आप उसे ठीक कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है अब इसका जो क-, फ़िल्टर जो है, एयर फ़िल्टर को पैक कर दिया गया है। पहले खुला हुआ आया करता, अब बंद हो गया है पूरा का पूरा। ये भी आप देखोगे इसमें ये भी चेंज कर दिया गया है। दोस्तों मैं आपको एक चीज़, हाँ एक चीज़ और रह गया भाई, अभी रुक जाओ। ये ये इसमें रिफ्लेक्टर लगा दिए, हालांकि बहुत थोड़ा सा छोटा सा चेंज है, लेकिन फिर भी भाई है तो है, ठीक है ना। और ये आप देख सकते हो इसमें सिंगल चैनल एबीएस आता है, सिंगल डिस्क के साथ में आती है, पीछे डिस्क नहीं आता। कुछ लोगों के दिमाग चल रहा है ज़्यादा कि डिस्क में आती है, तो भैया बता दूँ डिस्क में नहीं आती। तो कुल मिला के दस चेंजेस में किए गए हैं BS6 में, जो मुझे पता लगा। अगर एक आधा और हो मुझे बता दियो भाई, मुझे इससे ज़्यादा चेंज इसमें नहीं महसूस हुआ कोई। अब दोस्तों मैं आपको बताऊँ, देखो जब मैं इस बाइक को लाया, मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं इसके बारे में बहुत बढ़िया बढ़िया वीडियोस बनाऊंगा, जैसा आप चाहते थे सब बातें मैं इसकी वीडियो बनाऊंगा। और आगे मैं इसकी बहुत सारी वीडियो लाना लाने वाला हूं, तो आप जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना भाई, तुम्हारे भाई का मनोबल बढ़ेगा इससे। बात करता हूँ अब इसके Mileage की। देखो Mileage की वीडियो प्रॉपर एक लाऊंगा, अभी नहीं लाया क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाती है। तो Mileage जो है इसमें अभी जो मुझे मिल रहा है वो मिल रहा है चालीस इकतालीस के लगभग का, ठीक है ना। और दूसरी जो चीज़ है इसमें मैं आपको बता दूं कि इसकी जो top speed मैंने अचीव अभी तक चलाई है 115 किलोमीटर पर आवर तक की स्पीड मैं अचीव कर पाया हूँ अभी तक इससे। तीसरा जो है इसकी जो सर्विसेज हैं वो आपको चार मिलेंगी, पहली 500 किलोमीटर पे, दूसरी 5000, तीसरी 10000, चौथी 15000, फिर पाँच पाँच हज़ार किलोमीटर गैप से आप कराते रहिए। ऑन रोड कीमत की अगर मैं बात करूँ तो मुझे बाइक मिली एक लाख साठ हज़ार की, जिसमें कि ये लेग गार्ड छत्तीस सौ रुपये का और एक्सटेंडेड वारंटी मैंने कराई है तीन हज़ार रुपये की, वो इसमें जुड़ी हुई है। तो लगभग एक लाख चौवन हज़ार रुपये के करीब की मुझे पड़ी है। इसमें एक्सटेंडेड वारंटी लेग गार्ड मैंने ऐड करा दिया, इस वजह से महंगी पड़ी है थोड़ी। तो दोस्तों ये थी सारी वीडियो, आशा करता हूँ आपको पसंद आई होगी। कोई भी क्वेश्चन हो बिल्कुल पूछ सकते हैं। अब आप सुनो इसकी exhaust की साउंड, ठीक है भाई। जय हिंद, टेक केयर।